नमस्कार, nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
समस्त जैन समाज की एकमात्र प्रतिनिधि संस्था श्री जैन सेवा मंडल के तत्वावधान में 14 अप्रैल को श्री भगवान महावीर स्वामी के 2621वें जन्म कल्याणक महोत्सव के पावन पर्व पर रथ यात्रा, अहिंसा कार एवं स्कूटर रैली श्री करण कोठारी ज्वेलर्स के सौजन्य से विविध क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने वालों को कोठारी अहिंसा अवार्ड, जैन समाज की 4 से 14 वर्ष तक की बालक एवं बालिकाओं एवं महिलाओं के लिए प्रतियोगिता श्री भगवान महावीर स्वामी के जीवन पर आधारित प्रश्न मंच आदि का आयोजन किया गया है। सभी प्रतियोगिताओं में प्रथम, द्वितीय व तृतीय क्रमांक एवं सांत्वना पुरस्कार रखे गए हैं। सभी कार्यक्रम श्री जैन सेवा मंडल के तत्वावधान एवं प्रमुख मार्गदर्शन में महिला समिति के सहकार्य से संपन्न होंगे। कार्यक्रम के सफलतार्थ श्री जैन सेवा मंडल की ओर से विचार विमर्श के लिए अध्यक्ष दिलीप गांधी की अध्यक्षता में सभा हुई, जिसमें समाज के विभिन्न संस्थाओं के पदाधिकारी एवं गणमान्य समाज बंधुओं ने अपने अपने विचार रखे। प्रास्ताविक कार्यकारिणी सदस्य डॉक्टर दीपक शेंडेकर ने किया। सभा का संचालन महामंत्री अभय शाहकार एवं आभार डॉक्टर चंद्रनाथ भागवतकर ने माना। सभा में विजय जवेरी, सपना जैन, अनामिका जैन एवं मंडल के सभी पदाधिकारी व सदस्य प्रमुखता से उपस्थित थे। एनएसयूआई द्वारा यूक्रेन के मृतकों और घायलों के प्रति संवेदना व्यक्त करते हुए मानव श्रृंखला बनाई गई। maharashtra प्रदेश युवक कांग्रेस उपाध्यक्ष कुणाल राउत के साथ छात्रों ने nagpur में संविधान चौक पर मानव श्रृंखला बनाकर अपील किया कि रूस और यूक्रेन हिंसा का मार्ग छोड़कर गांधी की विचारधारा और अहिंसा को अपना के शांतिपूर्ण हल निकालने की कोशिश करना चाहिए। महासचिव अनिरुद्ध पांडे ने सरकार से अपील की कि यूक्रेन में फंसे सभी भारतीय छात्रों को सकुशल वापस लाकर उनकी शिक्षा के बारे में उचित निर्णय लेना चाहिए, जिससे आगे किसी भी छात्र को शैक्षणिक नुकसान नहीं उठाना पड़े। रूस और यूक्रेन के बीच छिड़ी जंग में भारतीय छात्र नवीन शेखरप्पा और चंदन जिंदल की मौत हो गई और कई अन्य घायल हुए हैं। भारत में भी इन हमलों के बाद हर तरफ से प्रतिक्रिया आ रही है और हर मानव प्रेमी पीड़ितों के साथ खड़ा संवेदना व्यक्त कर रहा है। लेकिन इसका एक दुखद पहलू यह भी है कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूं तो यूक्रेन में हमलों की कड़ी निंदा करते हैं और वहां पर फंसे भारतीय छात्रों को हर संभव मदद देने का भरोसा भी देते हैं। मंडल रेल प्रबंधक ऋचा खरे के कुशल मार्गदर्शन और nagpur मंडल के नेतृत्व में team BDU business development unit के ईमानदार प्रयासों से नए रेलवे यातायात प्रणाली को आगे बढ़ाने में सफलता मिली है। यह पूरी तरह से nagpur मंडल के लिए एक नया रेल यातायात माध्यम है। इसे बल्लारशाह गुड्स शेड लोड किया गया है। यह बल्लारशाह गुड्स शेड से 12 साल के अंतराल के बाद पहली बार रेक लोड किया गया है। लोह अयस्क का खनन गढ़चिरौली जिले के सूरजगढ़ क्षेत्र से किया जा रहा है, जो बल्लारशाह गुड्स शेड से लगभग एक किलोमीटर की दूरी पर है। इस सेवा से vidarbha क्षेत्र का विकास होगा और विशेष रूप से गढ़चिरौली जिले के विकास में भी मदद मिलेगी। इस कमोडिटी के रेक को nagpur मंडल के बल्लारशाह से मुंबई मंडल के पेन के लिए बुक किया है, जिससे 922 किलोमीटर की दूरी के लिए रुपए 70 लाख का राजस्व प्राप्त हुआ है। लोह अयस्क को गुड्स टैरिफ में क्लास 165 के तहत वर्गीकृत किया गया है, जो राजस्व सृजन के लिए एक उच्च श्रेणी है। इसके अलावा यदि देश के अन्य क्षेत्रों से मांग बढ़ेगी तो रेलवे इन स्थानों के लिए भी रेक लोड करेगा। एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना के माध्यम से maharashtra और ओडिशा की समृद्धि संस्कृति और परंपरा का प्रदर्शन होगा, जिससे दोनों राज्यों के विद्यार्थी परिचित होंगे। यह विचार ओडिशा केंद्रीय विश्वविद्यालय कोरापुट के कुलपति प्रोफेसर शरद कुमार पलिता ने व्यक्त किए। वे एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना के अंतर्गत महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय एवं ओडिशा केंद्रीय विश्वविद्यालय कोरापुट के संयुक्त तत्वावधान में गुरुवार को गालिब सभागार में सम्मिश्र पद्धति से आयोजित कार्यक्रम में संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि maharashtra के छत्रपति शिवाजी महाराज भारत के आदर्श राजा थे। उनके पराक्रम और जनता के संरक्षण के लिए उनकी नीतियों से हम सब परिचित हैं। इस अवसर पर वरिष्ठ फिल्मकार एवं लेखक कमल स्वरूप ने मूक सिनेमा एवं स्व का जागरण विशेष संदर्भ maharashtra विषय पर व्याख्यान दिया। उन्होंने दादा साहेब फाल्के द्वारा निर्मित फिल्मों और राष्ट्रीय आंदोलन पर उनके प्रभाव पर विचार व्यक्त किए। कार्यक्रम में विश्वविद्यालय के प्रतिकुलपति द्वय हनुमान प्रसाद शुक्ल और doctor Chandrakant Ragit, professor Manoj Kumar, professor Nripendra Prasad Modi, professor Awadhesh Kumar, professor Krishna Kumar Singh सहित अध्यापक, शोधार्थी एवं विद्यार्थी उपस्थित थे। कार्यक्रम में वारली चित्रकला एवं छत्रपति शिवाजी महाराज पर आधारित फिल्म प्रभाग द्वारा निर्मित वृत्तचित्र का प्रदर्शन किया गया। हाल ही में चित्रांश कायस्थ समाज बहुउद्देशीय संस्था के पदाधिकारियों ने आजाद चौक सेंट्रल एवेन्यू रोड पर स्थित उनकी प्रतिमा पर हार फूल चढ़ाकर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। इस अवसर पर संस्था के अध्यक्ष शैलेंद्र श्रीवास्तव ने बताया कि मां भारती के सपूत स्वतंत्रता संग्राम के महानायक चंद्रशेखर आजाद एक ईमानदार, स्वाभिमानी, साहसी और वचन के पक्के व्यक्ति थे। असहयोग आंदोलन में जब वे गिरफ्तार हुए तब उनकी उम्र मात्र 15 साल की थी। जज ने उनसे उनका नाम पूछा। उन्होंने अपना नाम आज़ाद, पिता का नाम स्वतंत्रता और निवास स्थान जेल बताया और कार्य भारत माता को स्वतंत्रता दिलाना। उनका यह उत्तर सुनकर जज ने उन्हें 15 कोड़े की सजा सुना दी। हर कोड़े पड़ने पर उन्होंने भारत माता की जय, वंदे मातरम का स्वर बुलंद किया। इसके पश्चात उन्होंने यह नारा दिया था, मैं आज़ाद हूँ, आज़ाद ही रहूँगा और आज़ाद ही मरूंगा। इसके पश्चात वे जीते जी कभी अंग्रेजों के हाथ नहीं आए। इस अवसर पर संस्था के अध्यक्ष शैलेंद्र श्रीवास्तव, उज्ज्वल गौरक्षण संस्था के अध्यक्ष महेंद्र कटारिया, उत्तर भारती के राष्ट्रीय सचिव अजय पाठक, दिनेश श्रीवास्तव, संजय सिन्हा, मनोज श्रीवास्तव, विनोद खन्ना, हेमराज पारधी, विकास राठौड़ प्रमुख रूप से उपस्थित थे।
हाल ही में क्षेत्रीय आयुर्वेद अनुसंधान संस्थान नंदनवन nagpur में केंद्रीय आयुर्वेदीय विज्ञान अनुसंधान परिषद मुख्यालय में एक दिवसीय हिंदी कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत डॉक्टर मिलिंद एन सूर्यवंशी, प्रभारी सहायक निदेशक एवं कार्यक्रम के मुख्य अतिथि एवं व्याख्याता तेजवीर सिंह, वरिष्ठ अनुवाद अधिकारी, निदेशक लेखा डाक कार्यालय nagpur कार्यक्रम के द्वारा धन्वंतरी पूजन एवं दीप प्रज्वलन कर इनके द्वारा व्याख्यान राजभाषा हिंदी के प्रचार प्रसार हेतु प्रगामी प्रयोग विषय पर दिया गया। कार्यशाला के द्वितीय सत्र में Gyaneshwar Takle, nodal officer DTB SBI AO nagpur द्वारा राजभाषा नियम, अधिनियम एवं शब्दावली एवं तृतीय सत्र में अनिल त्रिपाठी, सहायक निदेशक राजभाषा, प्रधान मुख्य आयकर आयुक्त nagpur द्वारा टिप्पण एवं पत्राचार विषय पर व्याख्यान दिया गया। अंत में प्रिया ठाकरे, अनुसंधान अधिकारी आयुर्वेद द्वारा संस्थान के सभी अधिकारी एवं कर्मचारी तथा तीनों व्याख्याता महानुभाव एवं संस्थान के प्रभारी को धन्यवाद ज्ञापित किया गया। डॉक्टर प्रशांत शिंदे, अनुसंधान अधिकारी द्वारा सर्वानुमति से कार्यशाला के सफल संपन्नता की उद्घोषणा कर कार्यशाला की समाप्ति हुई। कार्यशाला में संस्थान के 60 अधिकारी एवं कर्मचारीगण सहभागी हुए। हाल ही में शहर और ग्रामीण ईसाई समाज द्वारा अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के नेशनल कोऑर्डिनेटर एवं maharashtra के नवनियुक्त प्रभारी मोहम्मद अहमद खान का सत्कार अमेरेस हॉल सेंट उर्सुला स्कूल में किया गया। nagpur शहर और ग्रामीण क्रिश्चियन कांग्रेस सेल के नवनियुक्त पदाधिकारियों को नियुक्ति पत्र का वितरण किया गया। इस सत्कार कार्यक्रम में प्रमुख अतिथि के रूप में पश्चिम nagpur के विधायक विकास ठाकरे, यासिर अराफात और nagpur विभाग अल्पसंख्यक के अध्यक्ष जनाब ओवैस कादरी हाजिर थे। भाई रमन कलवले ने सत्कार मूर्ति का सदन से परिचय कराया। सत्कार कार्यक्रम में क्रिश्चियन कम्युनिटी सेल शहर तथा ग्रामीण के नवनियुक्त पदाधिकारियों को सभी अतिथियों के हाथों नियुक्ति पत्र प्रदान किए गए। शहर क्रिश्चियन सेल के युवा के अध्यक्ष रमन कलवले द्वारा अहमद खान का फोटो सहित स्मृति चिन्ह देकर उनका सत्कार किया गया। nagpur शहर और ग्रामीण क्रिश्चियन कम्युनिटी सेल के तमाम पदाधिकारियों द्वारा अहमद का शॉल, पुष्पगुच्छ और सम्मान चिन्ह देकर स्नेहिल सत्कार किया। इस अवसर पर विधायक विकास ठाकरे, यासिर अराफात, ओवैस कादरी आदि मान्यवरों का भी स्नेहिल सत्कार किया गया। मंच पर इन मान्यवरों के साथ brother Emmanuel Chelian, John Thomas आदि मान्यवर उपस्थित थे। सोनी मराठी चैनल पर इंडियन आइडल मराठी कार्यक्रम अब रंगीन हो रहा है। अब कंटेस्टेंट्स के बीच काफ़ी कंपटीशन चल रही है। परीक्षकों के अंकों और दर्शकों के वोट के आधार पर प्रतियोगी खिताब की ओर आ रहे हैं। इस कंपटीशन के परीक्षार्थी अजय अतुल प्रतियोगिता को उत्कृष्ट मार्गदर्शन देने वाले एक लोकप्रिय और अनुभवी परीक्षक है।
दिन ब दिन इस प्रतियोगिता का उत्साह बढ़ता जा रहा है। इन स्पर्धकों का मनोबल बढ़ाने के लिए हर हफ्ते अलग अलग आर्टिस्ट स्टेज पर आते हैं। इस हफ्ते नागराज मंजुले की आने वाली फिल्म झुंड के कलाकार इंडियन आइडल के मंच पर प्रतियोगिताओं का अभिवादन करेंगे। इस फिल्म के मुख्य कलाकार में से आकाश ठोसर और जानी मानी अभिनेत्री रिंकू राजगुरु अपनी फिल्म के बारे में जानकारी देने और प्रतियोगियों की मधुर आवाज़ सुनने के साथ साथ उनका उत्साह बढ़ाने के लिए आगे आएंगे। सैराट फेम आर्ची और परशा की ये मशहूर जोड़ी और साथ ही साथ नागराज मंजुले का ये संगम फिर से उनकी नई फिल्म झुंड में दर्शकों के सामने आएगा। मध्य रेल ने अपने यात्रियों को सुरक्षित और बेहतर यात्रा प्रदान करने के अपने निरंतर प्रयासों के तहत धूम्रपान करने वाले यात्रियों के खिलाफ व्यापक धूम्रपान विरोधी सुरक्षा अभियान शुरू किया है। यह धूम्रपान विरोधी सुरक्षा अभियान मध्य रेल के मुंबई, पुणे, सोलापुर, भुसावल और nagpur मंडलों में शुरू किया गया है। इस अभियान में सिगरेट और अन्य तंबाकू उत्पाद अधिनियम 2003 के तहत 160 व्यक्तियों को पकड़ा है एवं उनसे तीस हजार रुपये का जुर्माना वसूल किया गया है। इसमें सड़सठ मामलों में से मुंबई मंडल से तेरह हजार रुपये का जुर्माना, सैंतीस मामलों में भुसावल और nagpur मंडल से साढ़े सात हजार रुपये का जुर्माना, नौ मामलों में पुणे मंडल से डेढ़ हजार रुपये का जुर्माना और दस मामलों में सोलापुर मंडल से दो हजार रुपये का जुर्माना वसूला गया। धूम्रपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है और दंडनीय है। मध्य रेल अपने यात्रियों से अपील करता है कि वे रेल परिसरों और ट्रेनों में धूम्रपान से बचें और अपने साथ साथ अन्य यात्रियों के लिए भी यात्रा को सुरक्षित बनाएं। राज्य सरकार की ओर से कोवैक्सीन और कोविशील्ड टीके का पर्याप्त स्टॉक प्राप्त होने के कारण 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर आज शाम के चार बजे तक टीकाकरण होने वाला है। इस आयु वर्ग के नागरिकों को कोविशील्ड टीका निःशुल्क दिया जाएगा। मनपा की ओर से बड़े पैमाने पर नागरिकों को टीका लगवाने का आह्वान किया जा रहा है। पहला डोज, दूसरा डोज और इसी तरह पात्र नागरिकों के लिए बूस्टर डोज लेने के लिए टीके पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। इसी तरह 15 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन टीके का स्टॉक पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो चुका है। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन, ऑफलाइन दोनों तरीकों से पंजीकरण किया जा सकता है। यह जानकारी मनपा के स्वास्थ्य विभाग की ओर से दी गई है। इसी तरह ग्लोबल मॉल बर्डी में ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी सभी नागरिकों के लिए टीकाकरण शाम के चार बजे तक किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर बहिरवार ने दी है।
दिघोरी फ्लाईओवर के पास सड़क बंद होने के कारण आवागमन की समस्या उठ खड़ी हुई है। इसके चलते क्षेत्र के निवासियों ने दिघोरी पुल और आराधना नगर परिसरों को जोड़ने वाली सड़क को बंद करने का विरोध किया है। इस संबंध में नागरिकों ने पुलिस निरीक्षक खापरे मैडम को सूचित किया। साथ ही सक्करदरा यातायात विभाग नंदनवन पुलिस स्टेशन को भी सूचित किया गया। इस संबंध में पार्षद पिंटू झलके, मंगला गौरे को भी सूचित किया गया था। प्रशासन ने लोगों को परेशानी से छुटकारा दिलाने के लिए सड़क यातायात शुरू करने का वादा किया है। क्षेत्र की सभी महिलाओं ने सड़क शुरू करने की मांग को लेकर नारेबाजी की।
व्यापारिक समुदाय के विभिन्न प्रमुख मुद्दों के समाधान के लिए कई वर्षों तक धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा करने के बाद confederation of all India traders ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक पत्र भेजा है, जिसमें व्यापारियों की समस्याओं को कम करने में सरकारी एजेंसियों की विफलताओं का जिक्र किया गया है। कैट के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीसी भरतिया और राष्ट्रीय महामंत्री प्रवीण खंडेलवाल ने पीएम मोदी को लिखे पत्र में कहा कि देश में छोटे व्यवसायों के उत्थान और उन्हें व्यवसाय करने में आसानी प्रदान करने के उनके दृष्टिकोण को संबंधित सरकारी एजेंसियों ने बुरी तरह से नजरअंदाज किया है। उन्होंने कहा कि देश भर के व्यापारियों द्वारा पीएम के दृष्टिकोण की बहुत सराहना की गई और देखा गया है कि प्रधानमंत्री मोदी के Atmanirbhar Bharat, digital India, vocal on local, skill India और अन्य योजनाओं को देश के हर कोने तक पहुंचाने और आगे बढ़ाने में कोई असर नहीं छोड़ा गया। हालांकि ये बेहद दुखद है कि अभी तक किसी भी संगठन ने प्रधानमंत्री को छोटे व्यवसायियों के उत्थान के मुद्दे पर अवगत नहीं कराया है, जो कि सीधे तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उद्देश्य और विचारों के विरुद्ध है। रामकथा जिसने सुनी उसने जीवन अपना धन्य किया। इस आशय के विचार जैन रामायण के रामकथा में रामकथाकार जय कीर्ति जी गुरुदेव ने प्रवचन के दूसरे दिन में व्यक्त किए। आगे कहा कि आओ हम चले राम के पथ पर और जीवन सफल बनाएं। आज का प्रसंग राम के स्वयंवर के आगे चल रहा है। सर्वभूत मुनिराज के दर्शन पाकर राजा दशरथ, जनक, सीता खुश होते हैं। उनसे निवेदन करते हैं कि मुनिराज जीव अनंत काल से भटका है, मेरे पूर्व भव बताए। वो सुनकर राजा दशरथ विरक्त हो जाते हैं। राज्य राम को दिया जाए। राम के राज्याभिषेक की खबर सुनते ही भरत की मां कैकेयी कहती है, मुझे मेरा वरदान दीजिए, अयोध्या के राज सिंहासन पर भरत को बिठाया जाए। दशरथ राम को बुलाकर कहते हैं, मैं धर्म संकट में हूँ, क्या किया जाए? राम ने कहा, पिता ये सामान्य बात है, आप सत्यव्रत की रक्षा करें, मेरी चिंता छोड़ दीजिए। माता पिता को शोक हो ऐसा कोई काम पुत्र को नहीं करना चाहिए। ये सुनकर भरत को वैराग्य होता है, मेरी माँ ने कैसे संकट खड़ा किया है। जिस तरह मृत्यु बालक और युवा को नहीं देखती, उसी प्रकार घर में रहकर ही हमें गृहस्थ धर्म का पालन करना चाहिए। नाग vidarbha ब्रिक्स मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष गोपाल मेहाड़िया ने बताया कि जीएसटी की दरों में वृद्धि के खिलाफ धरना एवं सरकार को ज्ञापन देने के बाद भी कोई सुनवाई नहीं हुई है। जीएसटी और कोयले की दरों में बढ़ोतरी के खिलाफ सरकार का ध्यान आकर्षित करने के लिए maharashtra ब्रिक्स मैन्युफैक्चरिंग लघु उद्योग एसोसिएशन व the Nag Vidarbha bricks manufacturing association एवं अखिल भारतीय ईंट व टाइल्स निर्माता महासंघ नई दिल्ली के तत्वावधान में आगामी 8 मार्च को दिल्ली में जंतर मंतर पर सुबह 10 बजे से शाम के 4 बजे तक धरना प्रदर्शन में शामिल होंगे, जिसमें देश के प्रत्येक जिले से सभी भट्टे वालों को पहुंचना अनिवार्य है। जीएसटी और कोयलों की दरों में वृद्धि के खिलाफ लड़ाई को जीतने के लिए सभी से सहयोग की अपील की गई है। धरना प्रदर्शन के लिए पोशाक भी निर्धारित की गई है। maharashtra से आने वाले आंदोलनकारियों के लिए पैजामा, कुर्ता, टोपी, गमछा पहनकर जंतर मंतर पर पहुंचने का आह्वान किया है।
maharashtra में विशेष रूप से शिक्षा के क्षेत्र में अल्पसंख्यकों के विकास के लिए योजनाओं को क्रियान्वित करने के लिए वर्तमान बजट सत्र में अल्पसंख्यक मंत्रालय को धनराशि आवंटित करने की मांग डॉक्टर अनीस अहमद ने राज्य मंत्री विश्वजीत कदम को प्रतिनियुक्ति सौंप कर की। maharashtra सरकार में अल्पसंख्यक के साथ साथ तकनीकी शिक्षा मंत्री होने के नाते मैंने शिक्षा के क्षेत्र में ऐसी नीतियां बनाने की पूरी कोशिश की थी जिसमें अल्पसंख्यक छात्रों को मुख्यधारा में आने में मदद मिले। कैबिनेट मंत्री के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान मैंने अल्पसंख्यक छात्रों को प्राथमिक, व्यावसायिक और तकनीकी शिक्षा पाठ्यक्रमों में शिक्षा के बुनियादी ढांचे और वित्तीय सहायता में सुधार के लिए ये सब दिया। कैबिनेट अल्पसंख्यक मंत्री के रूप में मेरे कार्यकाल के दौरान मैंने व्यावसायिक और तकनीकी शिक्षा पाठ्यक्रमों को चुनने वाले अल्पसंख्यक छात्रों को पच्चीस हजार रुपए की छात्रवृत्ति के साथ शुरू किया था और अभी भी एक दशक के बाद भी छात्रवृत्ति राशि में कोई अतिरिक्त राशि के बिना अल्पसंख्यक छात्रों को छात्रवृत्ति के रूप में वितरित किया जाता है। डॉक्टर अनीस अहमद ने कहा कि केंद्र सरकार मुस्लिम अल्पसंख्यक छात्रों को योग्यता के आधार पर व्यावसायिक और तकनीकी शिक्षा के लिए 50 प्रतिशत छात्रवृत्ति दे रही है और 50 प्रतिशत maharashtra सरकार द्वारा दी जा रही है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र nagpur एवं ताल साधना समूह संस्था nagpur के संयुक्त तत्वावधान में 6 मार्च शाम साढ़े छह बजे संगीत प्रभाकर ताल उत्सव का आयोजन साइंटिफिक सभागृह लक्ष्मीनगर nagpur में किया गया है। ये कार्यक्रम nagpur के तीन सुप्रसिद्ध कलाकार तबला वादक स्वर्गीय पंडित प्रभाकर राव देसाई, शास्त्रीय गायक स्वर्गीय पंडित प्रभाकर राव खरडेनवीस एवं स्वर्गीय पंडित प्रभाकर राव देशकर की स्मृति में आयोजित किया जा रहा है। कार्यक्रम का प्रारंभ कोलकाता की कथक नृत्यांगना प्रियंका शाह एवं उनके शिष्य रैना विश्वास, शंतनु चौधरी कथक नृत्य की प्रस्तुति देकर करेंगे। इसके पश्चात ताल अर्पण में बोल बंदिश पढ़ंत व वादन की प्रस्तुति होगी। इसमें तबला वादक सचिन बख्शी, मोरेश्वर दहासहस्र, विनय ढोक, रवि सातफले के द्वारा खानदानी बंदिशों की पढ़ंत की जाएगी और उनके शिष्य मोहन कुर्वे, अथर्व टेकाड़े, अथर्व शेष, भावेश चौहान बंदिशों का वादन करेंगे। कार्यक्रम का मुख्य आकर्षण मुंबई के तबला वादक पंडित अनिश प्रधान द्वारा सोलो तबला वादन रहेगा। इन्हें हारमोनियम पर सुधीर नायक लहरा संगत करेंगे। इस कार्यक्रम का सूत्र संचालन श्रीमती श्वेता शेलगांवकर द्वारा किया जाएगा। इस कार्यक्रम का ज्यादा से ज्यादा संख्या में उपस्थित होकर आनंद ले, ऐसा आह्वान दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र की ओर से किया गया है। मंडल रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल के नेतृत्व में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे nagpur मंडल द्वारा माल लदान के क्षेत्र में अपने शानदार प्रदर्शन को जारी रखते हुए फरवरी 2022 में शून्य दशमलव नब्बे मिलियन माल लदान किया गया है, जिसके फलस्वरूप सतहत्तर दशमलव अठारह करोड़ रुपए की आय हुई है।
जो कि पिछले वर्ष की इसी अवधि की तुलना में ग्यारह दशमलव ग्यारह प्रतिशत लदान तथा चौवालीस दशमलव सैंतीस प्रतिशत आय में अधिक है। मुख्यालय द्वारा फरवरी माह के लिए निर्धारित टारगेट से आय में छियालीस दशमलव उनसठ प्रतिशत अधिक है। टिकट चेकिंग क्षेत्र में भी शानदार प्रदर्शन को जारी रखते हुए फरवरी 2022 में विभिन्न गाड़ियों तथा रेलवे स्टेशनों में चलाए गए टिकट जांच अभियानों के अंतर्गत बिना टिकट, अनियमित यात्रा, बिना माल के बुक किए गए लगेज तथा बिना मास्क के चौपन हजार पाँच सौ सतहत्तर मामले दर्ज कर कुल दो करोड़ अड़सठ लाख रुपए वसूले गए, जो मुख्यालय द्वारा फरवरी माह के लिए निर्धारित टारगेट से आय में 103 प्रतिशत अधिक है। इसके अलावा इस माह पार्सल लदान के अंतर्गत 1 से 28 फरवरी तक कुल 755 टन पार्सल की लोडिंग से सत्रह लाख छप्पन हजार रुपए की आय हुई है। बुद्धि और ज्ञान के बल पर पैसा जीतने का अवसर प्रदान करने वाला कौन होनार करोड़पति का नया सीजन जल्द ही सोनी मराठी चैनल पर आ रहा है। तीसरे सीजन में शामिल होने दर्शकों के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू हुआ है। दर्शक टोल फ्री नंबर पर मिस्ड कॉल दे या सोनी लिव ऐप पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। इसमें भाग लेने के लिए पिछले साल प्रतिभागियों से 10 प्रश्न पूछे गए थे, लेकिन इस साल 14 दिन के लिए 14 सवाल पूछे जाएंगे। जितने अधिक प्रश्न उतने अधिक अवसर मिलेंगे। कौन होनार करोड़पति के लिए 23 फरवरी से शुरू हुए सवाल 8 मार्च तक पूछे जाएंगे। मराठी रियलिटी शो कौन होनार करोड़पति सोनी मराठी चैनल पर बहुत कम समय में लोकप्रिय हो गया है। पिछले दो सत्रों में सभी को ये एहसास हो गया है कि इस कार्यक्रम के माध्यम से प्राप्त और अर्जित ज्ञान को मनोरंजन के साथ सीखने की विशेषता है, जो आपको सफलता के शिखर पर ले जा सकता है। इस साल भी मशहूर अभिनेता सचिन खेड़ेकर कौन होनार करोड़पति का होस्ट करेंगे। अपने अभिनय कौशल के साथ सचिन खेड़ेकर प्रतिभागियों के साथ संवाद करने और उन्हें आराम देने में बहुत अच्छे हैं। ताड़ोबा पेंच नागझिरा में बड़े पैमाने पर पर्यटक आते जाते रहते हैं। इसके साथ ही यदि भंडारा गोंदिया जिले में गोसीखुर्द परियोजना का पर्यटन विकास हुआ और विश्व स्तरीय गोसीखुर्द परियोजना में वाटर स्पोर्ट्स और बोटिंग सर्विस शुरू हुई तो भंडारा में पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा और स्थानीय युवाओं को पर्यटन से रोजगार मिलेगा। ये बात केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने भंडारा जिले में राष्ट्रीय राजमार्ग तिरपन पर 15 किलोमीटर लंबाई तथा 421 करोड़ रुपए की लागत से बनाए जा रहे सिक्स लेन बाईपास रोड के शिलान्यास समारोह में कही। गडकरी ने कहा कि इस सड़क के निर्माण से वैनगंगा नदी पर बने पुल पर यातायात का भार कम होगा, भंडारा जिले में ट्रैफिक जाम को रोका जाएगा, साथ ही समय और ईंधन की बचत भी होगी। पुल में व्यूअर गैलरी, कैप्सूल लिफ्ट जैसी सुविधाएं होगी, इसलिए ये गोसीखुर्द बांध को बैक वाटर टूरिज्म मुहैया कराएगी। ये पुल nagpur से भंडारा गोंदिया तक यातायात को आसान बनाएगा और अंभोरा से भंडारा तक यात्रा के समय को डेढ़ घंटे कम कर 8 से 10 मिनट में पहुंचाएगा। गडकरी ने यह भी कहा कि अगर भंडारा जिला प्रशासन दोनों पहाड़ियों को जोड़ने की अनुमति देता है।
maharashtra राज्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षा बोर्ड पुणे, nagpur, औरंगाबाद, मुंबई, कोल्हापुर, अमरावती, नासिक, लातूर और कोकण इन नौ मंडलों के माध्यम से मार्च अप्रैल 2022 में ली जाने वाली उच्च माध्यमिक प्रमाण पत्र कक्षा बारहवीं की लिखित परीक्षा 4 मार्च गुरुवार से 7 अप्रैल 2022 तक नियोजित की गई है। कोविड 19 की पृष्ठभूमि में सभी परीक्षा केंद्रों को कोविड से संबंधित सभी स्वास्थ्य सूचनाओं का पालन करने के निर्देश दिए गए हैं। बोर्ड ने छात्रों को परीक्षा में किसी प्रकार की कठिनाई होने पर nagpur मंडल के हेल्पलाइन पर संपर्क करने का भी निर्देश दिया है। इस परीक्षा के लिए राज्य के कुल चौदह लाख पचासी हजार आठ सौ छब्बीस छात्रों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। इनमें आठ लाख सत्रह हजार छह सौ ग्यारह छात्र, छह लाख अड़सठ हजार अट्ठासी छात्रों का समावेश है। पूरे राज्य में कुल दस हजार दो सौ अठहत्तर जूनियर कॉलेज के छात्रों का नामांकन किया गया है और छात्रों के लिए दो हजार नौ सौ छियानवे मुख्य केंद्र और छह हजार छह सौ उनचालीस उपकेंद्रों सहित कुल नौ हजार छह सौ पैंतीस केंद्रों पर बारहवीं की परीक्षा का आयोजन किया गया है। maharashtra राज्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की वेबसाइट पर परीक्षा कार्यक्रम की घोषणा कर दी गई है।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।